नमस्का दोस्तो आपका स्वागत है सुबोर डिजिटल योटूब चैया में दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईसमान कार अपरेटा अडि कैसे अपलाई करना है इस वीडियो में आपको बताएंगे तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तो आईसमान कार्ड अपरेटा एडि आप बना लेते हैं तो आप अपने परिवार में पूरे परिवार का आईसमान कार्ड बना सकते हैं अपने नजिदी की जो भी आपका गाउं में आपके सहर में आपके नजिदी की जो भी बैकती है सब का आईश्मान कार्ड बना सकते हैं तो कैसे आपको Iceman Card Operator ID apply करना है, कैसे आपको Youge ID password create करना है, इस वीडियो में आपको पूरे detail में बताएंगे तो वीडियो को पूर देखीगा। दोस्तों, आपके family में किसका किसका आईसोमान कार्ड बना है, अगर किसी का नहीं बना है और किसी का बन गया है, तो आप पूरे family का operator ID से कार्ड बना सकते हैं, और आपका card जो है, एक मिनट के अंदर बन जाएगा और अप्रूब भी हो जाएगा, उसके बाद कार्ड को डाwnल करते हैं सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है गूगल में आपको सबसक्राइब लिखना है यह जिए वाला आपको लिखना है आपके सामने यह वेवसाइट आजाएगा इस पर आपको किलिक कर देना है इस पर किलिक करेंगे तो Iceman card का official website खुलेगा इस तरीके से आप देख सकते हैं तो आपको नीचे के तरफ आना है scroll down करके और यहाँ पर देखेगा ध्यान से तो एक option है operator यहाँ पर इस पर आपको किलिक कर देना ठीक है चलिए इसको हमने किलिक कर दिया उसके बाद option आता ही नीचे देखेगा ध्यान से तो option है sign up करने का यह देख सकते हैं इस पर आपको किलिक करना है उससे पहले यहाँ पर कुछ चीज़े बताया गया है कि अगर आप operator ID ले ले लेते हैं तो यहाँ पर लिंक आधार कर सकते हैं किसी member को list में नाम नहीं है तो जो है add member कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आप KYC कर सकते हैं status चेक कर सकते हैं तो इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि operator लेते हैं तो आप किसी भी member को यहाँ पर एड कर सकते हैं जिसका list में नाम नहीं उसका भी card बना सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं जो option sign up करने का इस पर आपको क्लिक कर देना है साइन वाले option पर क्लिक करना है और यहां पर इस तरीके का page खुलेगा और यहां पर करना क्या है आपको अपना अधार नंबर टाइप करना है उसके बाद select EKYC तो यहां पर option हम लेंगे OTP का ठीक है देखिए हम आपको बताते हैं यहां पर इस तरीके से आपको अपना अधार card का नंबर लिक देना है उसके बाद validate वाले option पर क्लिक कर देना है ठीक है फिर आपको जो है यहां पर option आ अधार OTP हम अधार OTP select करते हैं इसको allow कर देते हैं permission को हम allow करेंगे ठीक है तो यहां पर अधार नंबर आपको टाइप करना है अब आपको यहाँ पर personal information देना जैसे कि आपका नाम, gender, age उसके बाद आपका address पीन को और सब कुछ यहाँ पर आजएगा आप देख सकते हैं उसके बाद district name भी आजएगा तो current address भी हमारा same है आधार में जो है जिसको हम current पर tick कर दिया तो वो भी हमारा automatic fill up हो चुका है ठीक है यह same था हमारा अब यहाँ पर आप से पूछेगा एक email id, एक mobile number उसके बाद फिर से एक mobile number ठीक है यहाँ पर देखिए अपना email id आपको यहाँ पर देखना है एक mobile number देना है फिर से यहाँ पर OTP आगा जो number पर OTP आगा उसको आप भर देना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर आपका photo आजाएगा जो अधार कार्ड में है ठीक है अब यहाँ पर प्लस वाले पर किलिक करना एक photo आपको नया वाला upload करना होगा तो चले इसको हम सारे चीजे भर लेते हैं उसके बाद next करके आपको दिखाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने mobile number verify कर लिया OTP देखके यहाँ पर यह old photo है नया photo एक upload कर दिया photo 1 MB से कम होना चाहिए ध्यान दिजीगा ठीक है उसके बाद नीचे आएगा आपको add role detail इसमें आपको सही से भरना होगा नहीं तो आपका operator ID यहाँ पर अपरूब नहीं होगा यहाँ पर select entry में आपको जो है यहाँ पर देखिए option आएगा national health authority यह वाला आपको click करना है ठीक है तो अभी जो है यहाँ पर हम card को operator ID लेना है तो यहाँ पर shay बिहार select करना है क्योंकि यहाँ पर आपका जो भी district को state होगा उसलेक्ट करना है तो हमाना बिहार है ठीक है उसके बाद entry type में आपको जो है यहाँ पर card creation agency type कर देना है entry name में आपको जो है यहाँ पर एनम सलेक्ट करना है उसके बाद user role में आपको अपना operator भी रखना है क्योंकि हम operator ले रहे है ठीक है उसके बाद applicant में आपको जो है 20 रख देना है BIS उसके बाद entry code में आपको जो है एक code बनाना होगा ठीक है इंट admin code आपको बना लेना है उसके बाद add करना होगा है तो यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है admin code में आपको कुछ भी बना लेना एक code जैसा ठीक है उसके यहाँ पर एक option आएगा user credential तो इसमें आपको username password password बना के submit करना होगा username आपको याद रखना है password याद रखना है क्योंकि username और password से ही login होगा तो सारे चीज अच्छे से भर ले जएगा उसके बाद आपको submit करना है आपका जो है operator ID बन जाएगा तो चलिए इसको हम user ID password बना लेते हैं उसके बाद submit करके आपको दिखाते हैं दोस्तो submit करने के बाद दोस्तो submit करने के बाद आपका जो है operator ID submit हो जाएगा उसके बाद approval एक से दो घंटा या फिर बारा घंटा के अंदर approval आपको मिल जाएगा approval मिलने के बाद आपको जो है यहाँ पे अपना user ID password देखके आपको log in कर लेना है log in करने के बाद आप यहाँ से अपने family member में card के लिए apply कर सकते हैं किसी का नाम add कर सकते है अधार link कर सकते है किवाईसी कर सकते है card को download कर सकते हैं तो सारे काम यहाँ से आप कर सकते है operator ID login करने के बाद तो अभी हमने submit कर दिया जैसे अप्रूब हो जाता है तो हम login करके card apply करके आपको दिखाएंगे नेक्स वीडियो में तो आप लोग मुझे comment करना तो उस वीडियो का description में link डाल देंगे तो वीडियो आपको कैसा लागा मुझे बताईएगा तो चलें वीडियो समाप्त करते हैं